जब कभी मन उदास हो जाता है ना कभी कबार ऐसा होता है कि हम रोज एक जैसे नहीं सोचते हैं और नहीं रहता है दिभाग तो कभी कबार बोरिंग फील होने लगती है काम करते करते भी और खुश रहते रहते भी कब हमारा मन किस तरब चला जाए Angel वो कोई वो नहीं है तो हमारा जो पार्क है न वो बहुत अच्छी पार्क बने हुए हमारे सोसाइटी के अंदर ही तो खेर ये पार्क जो है वो बाहर का पार्क है थोड़ी से दूर में तो मैं कुछ बोल रही थी यहां पर और मुझे बनादा था अपने चैनल के लिए लोग बैनर और मैं चली गई पार्क और बड़ा सकून मिलता है पार्क में जाने के बाद और जो सुकून प्रक्रिती के गोध में बहुत अच्छा लगेगा मैं आ गए हूँ सब्जी लेके और सब्जी मैं निकाल देती हूँ बहार पनियों में से तो यह मेथी है और यह है काना के और काना की दीदी के फेवरेट अंगूर और यह है पापा के पापा का फेवरेट पाइया उनको पपीता बहुत पसंद है अभी नहीं अभी नहीं अधी किलो लेसुन और यह है एक किलो टमाटर और यह प्यास की पती है एक किलो मुझे बहुत अच्छी लगती है यह अच्छी है और वह आ गए ध्यानी जी यह दोनों बच्चे ऐसे भागते हैं बातरूं का दरवाजे बन करो यह देखिए दोनों ऐसे भागते हैं तो यह है ब्रॉक्ली प्रॉक्ली यह धनिया और यह है दो आधा किलो बीज्स अरे यह क्या होगा यह यहां याधी किलो घोबी है लोडी मुझे इतनी पसंद ने आ रही है यह क्या है अच्छा यह मूली है क्या क्या है वी यह है गाइज गॉली परे और यह है एक किलो प्यास तो मेरी सारी सब्जी हो गई है अब से यहाँ एभ और हम मैरी ममी का दिया हुआ तो इस सब्जी को मैं आप सुबह धूंगी क्योंकि इतनी सारी सब्जी मैं भी धूनी सकती हूँ, खाना बनाने का टाइम हो चुका है, आज कल हम जल्दी खारे खाना, तो ये थोड़ा सा सब्जी मैं उधर की तरफ लगा दूँगी, ये ग्रोसरी का सामान है, हमारा बहुत दिन हो गए हैं इस ग्रोसरी के समान को, मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से, आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करूंगी, और इसलिए शेयर करूंगी कि 6 मन्त का हम जब ग्रोसरी रखते हैं, तो बहुत फाइदा होता है गाईस, हमारे बजट में भी, और हमारे जो हम थोड़ी थोड़ी चीजे लाते हैं तो उनमें कितना ज़्यादा पैसा जाता है, और अगर हम 6 मन्त का एक बार ले आएं तो बहुत अच्छा रहता है, उसमें हमारे पैसे भी बसते हैं, तो ये जरूर में वीडियो बनाऊंगी, और कहां से लाते हूं, हम होलसेल मार्केट से लाते हैं, होलसेल मार्केट यानि की हमारा GST कार्ड बना हुआ है, तो अपने GST नमबर पे लाते हैं, हम लोग एक मॉल है, अकसर धाम, मेट्रो स्टेशन करके हैं यहां पे, तो वैसे तो लोट्स होलसेल सलूशन जिन जिन सहरों में होगा न, तो वहां मिल जाएगा अगर आपके पास GST नमबर होगा, तो न, हमारा कार्ड बना हुआ है, GST नमबर चाहिए होता है, GST नमबर उनके पास होता है, जिनका अपना बिजनेस होता है, तो हमारा अपना जैसे काम है, तो हमारे पास GST नमबर है, GST बरते हैं जैसे लोग तो GST नमबर मिलता है, तो डारेक्ट फैक्ट्री से ना हॉलसेल सल्यूशन में आता है ये रासन जो किरियाने के दुकान वाले होते हैं तो वो भी इसी फैक्ट्री से लेते हैं तो ये डारेक्ट फैक्ट्री से वहाँ पर आता है माल और तब उठाते हम तो जैसे दस पंदरह हजार का उठा लिया एक ब और वहीं से लाते हैं तो यह 2 कटे चावाल कर दिखा होगा आप लोगों को एक मैंने अपना भीस लीटर, वह जो भीस किलो का क्या है वह ढराम है तो आप यह जैसे यह 0 5ATA तो जैसे यह जैसे यह चावल का कट यहां पर 25 एऽ के पल्स ओर यह जी का है यह मुधाश्धु यही पाता है याही फैसिजनो को लाने तो हएव और वहां यह समान हमें ना पूरा 30,000 का पड़ता क्योंकि बहुत सारे ढेर साबुन है और बरतन धोने के कपड़े धोने के बहुत सारी चीजह में कल आप लेगों के सांथ शेयर करूंगी और वहां से पड़ा हमें कितने का 20,000 का समान पड़ाए हमें और अगर हम बहार से लेते तो 30,000 का मतलब 10,000 का बेनिफिट हो जाता है और 30-40 परसेंट मतलब फायदा होता है तो मैं जरूर शेयर करूंगी इस वीडियो को आप लोगों के साथ तो चलिए गाइस अभी में बना देती हूं खाना और सब यह देख सब्जी मंडी से सब्जी ले आई हूं और बहुत थप चुकी हूं तो अभी बनाना है खाना अभी ध्यानी जी आ गए उनको चाय पानी पिलाना है और फिर फटा फुर से खाना बनाना है आज कल हम जल्दी खा दे नहीं मतलब सवा आठ साड़े आठ तक हम खाना कंप्लीट कर दे रहे हैं तो चलिए ठकींगे चाहें कुछ भी होगा काम तो करना ही है कौन करेगा अब वो दिन गए क्या निकाल यह बिना धुए खाएगा ना अभी तबित खराब हो जाएगी उनमें कैमिकल होता है पाउडर होता है ज यह सुबही है शुबहाइए ऐसी हर्कते करता है मैं बहुत मार भार हूँगे फिर चलो एड़िटिंग और तो काना ले रहा है यहां पर अपनी कल से काना के पेपर स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत सिर्योस हो गया एक अब उसके क्लास 10-10.50 बजे से स्टार्ट होगे और सुपह सुपह का टाइम इतना ज्यादा वो हो जाता है ना ये देखे यहां पर कागज फाड़ के रखे हैं काना ने काना डॉक्टर डॉक्टर खेल रहा है